ओम शांति। आज आपका उनचासवां दिन वरदान का और आज मीठे प्यारे बाबा हमें सिखाते हैं कि या तो हम इस दुनिया में औरों के ऊपर एक छाप छोड़ के जा सकते हैं, अच्छी छाप या बुरी छाप। किसी को भी दुख दे करके गए तो परमात्मा कहते हैं दुखी होकर ही गए हैं। जो दुख दोगे तो दुखी होकर के शरीर छोड़ोगे या कहो मरोगे। हम आध्यात्म की दुनिया में हम मरेंगे नहीं कहते क्योंकि आत्मा कभी मरती नहीं है। और अगर आप अपने आप को आत्मा समझें तो आप निडर बन जाते हैं, आपके अंदर कोई भय नहीं रहता क्योंकि आप कभी मरते नहीं हैं। आप केवल इस शरीर रूपी चोले को लेते हैं, धारण करते हैं, शरीर में कुछ समय रहते हैं, कर्म करते हैं शरीर के द्वारा, नाम कमाते हैं। नाम कैसे कमाना, वो भी आध्यात्मिकता के अनुसार या दुनियावी नाम कमाया आपने। दिलों के अंदर आपने लोगों के झांक करके उनकी दुविधाओं को मिटाया, उनको सुख दिया कि उनको आपने दुख दिया, तो हम वो सुख के हिसाब से हम दुआएँ पा करके बिना दर्द पाए हम शरीर छोड़ते हैं। अगर दुख दिया है तो बहुत दुखी होकर के मरते हैं, इसको कहते हैं शरीर छोड़ते हैं। तो आइए आज परमात्मा देखें क्या बोलते हैं, आज हमारे इस जीवन काल को कैसे हम व्यतीत करें। चलो आगे बढ़े। तो बाबा कहते हैं आज के वरदान में, बाप समान, किसके समान? बाप समान अपने हर बोल व कर्म का यादगार बनाने वाले। जो भी आपने कहा, जिसको किसी को भी कहा, अगर आपने परमात्मा के अनुसार सोच करके, करुणामय बन करके, उनके बारे में अच्छा सोच करके, उनको मुक्ति का ज्ञान, उनके जीवन में जो दुख हो रहा है, जो दर्द है, जहाँ पर वो अटकी हुई है आत्मा, वो अपने आप को एक दलदल में महसूस करती है कि मैं इस कलयुगी रूपी दलदल में फंसी हुई हूँ, कोई तो आकर के मुझे बचाए, कोई तो मेरे पापों से मुझे मुक्त करे। तो अगर हमारे बोल उनके दिल को, उनके चित्त को शीतल करते हैं, वो भी कौन से बोल? परमात्मा के दिए हुए बोल, अपने नहीं। तो परमात्मा कहते हैं जैसे बाप द्वारा जो भी बोल निकलते हैं वे यादगार बन जाते हैं। परमात्मा ने हमें जो ब्रह्मा कुमारी में सिखाया है वो बोल हमारे दिल को छूते हैं। अगर आप भी आकर के ब्रह्मा कुमारी में सीखेंगे <clears throat> आपको महसूस होगा कि ये परमात्मा मेरे लिए कह रहे हैं। आपके साइड में जो बैठे होंगे वो भी जो सुन रहे होंगे महावाक्य, उनको लगा अरे बाबा तो मेरे को अंदर से दिल से जानती है, बाबा तो मेरे बारे में कह रहे हैं, मेरे साथ बातें कर रहे हैं। इतनी समीपता महसूस होती है हमें। तो आगे बढ़े। ऐसे जो बाप समान हैं, जिन्होंने अपने मन को स्वच्छ कर दिया है, साफ कर दिया है <clears throat> और बाप समान कर दिया है, मतलब परमात्मा से अपना योग मतलब मेडिटेशन करते करते अपनी आत्मा को साफ बिल्कुल स्वच्छ बना दिया है। तो ये सफाई, स्वच्छता, इस कारण से वो बाप जैसे बोल बोलते हैं।
और वह, वो जो भी बोलते हैं वह सबके दिल में समा जाता है। लोगों के दिल में वो यादगार रह जाती है। कुछ आत्माएं तो ऐसी होती हैं जो कि सुन करके, जो दिल की बातें होती सुन करके कभी तो आंसू भी बहाती हैं कि किसी ने मुझे आज तक, मेरे कठोर दिल को आज तक रुला नहीं पाया, लेकिन इस आत्मा ने परमात्मा की शक्ति के द्वारा मेरे अंदर तक झांक लिया और मुझे पहचान लिया और मुझे मेरा आईना दिखा दिया और मेरे अंदर क्या अच्छाइयाँ हैं वो दिखा दी अपने बोल के द्वारा। सो बाबा कहते हैं अर्थात यादगार रह जाती है, वह सबके दिलों में समा जाते हैं, अर्थात यादगार रह जाती है उनकी भी। वो जिस आत्मा के प्रति संकल्प करते तो उनके दिल को लगता है। अगर आप किसी के बारे में अच्छा सोचो उसको टेलीपैथी में मिलता है, अगर आप किसी के बारे में बुरा सोचो तो उसको उसको भी टेलीपैथी के द्वारा वाइब्रेशंस एनर्जी मिलती है उसको, आत्मा को भी। उनके दो शब्द भी दिल को राहत देने वाले होते हैं। कोई कटु वचन तो कह नहीं सकते परमात्मा से मिलने के बाद में। ये तो हमने वचन या प्रतिज्ञा करी हुई है परमात्मा से कि परमात्मा हम किसी को बुरा नहीं बोलेंगे, सहन करेंगे। बुराई कोई अगर हमारे बारे में बोलेगा हम सहन करेंगे। अपने उनके दो शब्द भी दिल को राहत देने वाले होते हैं। उनसे समीपता का अनुभव होता है। उनको ऐसे फील करता है बाकी आत्माओं को कि ये आत्मा मुझे जानती है, ये आत्मा मुझे पहचानती है। आज इंसान अकेला क्यों है? क्योंकि इंसान आज ऊपरी तरीके से सिर्फ एक दूसरे को पहचानते हैं। आप क्या काम करते हैं, आपका नाम क्या है, आप कौन सी गाड़ी चलाते हैं, आपका घर कितना बड़ा है, आपकी प्रॉपर्टी कितनी है। बस बाहरी खूबसूरती, बाहरी चीज़ों के अनुसार ये इंसान आज ऊपर ऊपर से ही एक दूसरे से संबंध बना रहा है। तो अंदर ही अंदर खोखला है, अपने आप से भी दूर हो जाता है इंसान और दूसरों से तो बहुत ही दूर। लेकिन सोचते हैं कि बाहरी चीज़ों के अनुसार हम जो जो चीज़ें पसंद करते हैं ये भी वही बाहरी चीज़ें पसंद करते हैं, तो सोचते हैं कि हम एक दूसरे को जानते हैं, लेकिन वो सच्चा जानना नहीं हुआ। क्योंकि जब बाहरी चीज़ें परिवर्तन होती हैं तो इंसान भी परिवर्तन हो जाता है। सोचिएगा ज़रा, आपने अनुभव किया होगा। तो आगे बढ़े। परमात्मा कहते हैं उनके दो शब्द भी दिल को राहत देने वाले होते हैं। उनसे समीपता का अनुभव होता है। जैसे परमात्मा से हमें समीपता का अनुभव होता है, वैसे उन आत्माओं से भी जो दिल को छू लेते हैं उनके बोल, उनसे हमें समीपता का अनुभव होता है। इसलिए उन्हें सब अपना समझते हैं, ये तो मेरी हैं, ये तो मेरे हैं, ये तो मेरे हैं, ये मेरे को जानते हैं, ये मेरे समीप हैं। ऐसे समान बच्चे, जो ऐसे समान परमात्मा के समान बच्चे ही दिल तख्त नशीन, परमात्मा के दिल के तख्त के ऊपर बैठ सकते हैं। परमात्मा का दिल बहुत बड़ा है, लेकिन वहां पर पहुंचने के लिए अपनी दिल सच्ची, अपना मन सच्चा होना चाहिए और परमात्मा के अनुसार चलना चाहिए। तो ऐसे समान बच्चे ही दिल तख्त नशीन सो राज्य तख्त नशीन बनते हैं। जो परमात्मा के दिल पे चढ़ते हैं वही सत्युग बोलो, स्वर्ग बोलो, बहिश्त बोलो, वैकुंठ बोलो, जन्नत बोलो, वहां पर उनको तख्त मिलता है। वहां पर वो जाकर के राजधानी में राज्य करते हैं, क्योंकि उन्होंने सबके दिल के ऊपर राज्य किया होता है। इस कलयुग के अंत में जब परमात्मा आकर के कलयुग का विनाश और सत्युग की स्थापना कर रहे होते हैं। इसी के साथ, इस गहरे वरदान के साथ, ओम शांति।